गोड मॉनिंग फ्रेंड्स तो आज हम आप ले रहे हैं एस थ्री एस थ्री कैस्प्रो एकांटिंग इस्टेंटर थ्री अवाउट कैस्प्रो ओके एकांटिंग इस्टेंडर थ्री अवाउट कैस्प्रो प्रिप्रेशन ओता कैस्प्रो ओके विच इस मेंडेटरी कैस्प्रो क्या है मेंडेटरी है किसके कैस में इस तर्नोवर इच मोर दन फिप्टी सी आर यजी पचास कोड़ से ज्यादा टर्नोवर है तो यह मेंडेटरी है ओके लेकिन यह दोनों मेंसट से हो सकता है डारेक्ट मेंसट से और इंडारेक्ट मेंसट से हुआ हुआ है ठीक है लेकिन अगर कंपनी लिस्टेड है लिस्टेड कंपनी है यह इंद प्रोसेस ऑफ लिस्टिंग है तो लिस्टिंग कंपनी के लिए इंडारेक्ट मेंसट से हमको क्यास फिलो मेंडेटरी है इंडारेक्ट मेंसट से ट्यस्ट फिलो बदाना मेंडेटरी है ओके तो यह आपके प्रोविजन से क्यास फिलों के लिए अब यहां पर जो बर्ड है कैस तो इसके लिए जाने दो बर्ड इस्प्रेसिफाइग की है में स्टंडर में एक है कैस और एक है कैस इक्विलेंट्स कैस एन कैस इक्विलेंट्स ओके कैस में भी दो चीज़ें है कैस इन हैं और कैस इन एजए डिवाइंट डिपोजिट बिल बेंट्स ओके कैस इक्विलेंट्स कैस एक्विलेंट्स कैस एक्विलेंट्स है सॉन्टम कैस्पिलैंग क्रिप्ट व्यालिप्किट इन ने एिट्विट देख एड देखंगे लादी तेट इंवें इन था मैंन थजए यादगिन थेया देखंगे एड दो सौर तम का मला है बर सौर्ट का फ्री मन्स तख, वोके अप्टू तू थी मन्स, नॉर्मली इसिगनिफिकेंट रिस्क इन का नॉर्टिंग, ये इन चेंजेश इन कन्वा क्या, on converted cash value तो यह जो घजकी किया है क्यों के लिए cash दो चीजह होती हिंए encrypted होता है और एक क्यों की रोता है कैस क्या होता है जो भी in hand tex होता है या जो demand deposit with bank होता है जैसे saving bank करन्ट अकांट हो गया जहां हम दिमांट पर कभी पैसा लगा निकाल सकते हैं अब दिया रोगे नहीं होंगी है क्या होग?' और कैशवेलेंट क्या होग? सौर्ट ट्रम हाइ?! हाइली लिटेंजर्डि से कम आथीज्योग सकते हैं सर्थ मधी जीत एal था वज कि उच्छेश होंगाँ गांवल்.iller तो यह होगा है कैस्छ एक्यूवेलेंट का जो मतलब है, दो बर्दी. सबस्टोchine के जा एंक है कि aट मतलब तो हमें समझ गया लेकिन बाद कैस तो कैस फिल और मतलब फिलो का मिस इन फिलो na न आउट फिलो इंफलो भी किसका? कैस और कैस इक्विलेंट आउट फलो किसका? कैस और कैस इक्विलेंट ओके? अब यह इंफलो और आउट फलो होगा किस-किस टाइप आउट फलो होगा यह स्टंडर्ड क्या कहता है? जो सारा कैस आता है जाना उसको थ्री पार्स में इसने डिवाइड किया है जाना जानी इस्टंडर्ड थ्री पार्स में डिवाइड करता है इंफलो और आउट फलो को कौन-कौन से थ्री पार्स में? यह कहता है आउट प्रड़ांस से पार्स में दाउब करता है और की सुन थार्ड का है, फानेंसिंग अट्रूटीज हाँ जी, तो यह अपरेटिंग अट्रूटीज क्या होती है ब्रीचार, रेसीव्ड और टेर्ड क्योंकि इनमें दोनों में इनफ्लो भी है और आउट्फ्लो भी है इसमें भी इनफ्लो भी है और आउट्फ्लो भी है इसमें भी इनफ्लो भी है और आउट्फ्लो भी है Okay, received or paid, you are required from producing activities. Producing activities means producing goods or services, producing activities. Okay, that is sales, sale of goods and services, sale of goods and services. Okay, royalty, fees, commission, okay. Okay, इसी दरे goods and services हो गया, payments के बारे में, इसी दरे payments हो गया, payments to employees, यह सारी चीज़ आगी, हमारी operating activities. Okay, investing activities में क्या आएगा, इन्वेस्टिंग अच्टिविटी में, नूरे रखे आषीजेस्ट्दा ऑप आप एप आप आप अप आपल कि अजये से आप आपस प्यानण आप आप हो इड़्ा, आप्रमेट दिन एर इन आप्राव, रिए्टेर रिच्ट रिप्राव, टिन ए कि दिन ए तनद्फिटंग नाप्राव, फिए ग्राव थे तौने लोगी शुक्वाव, नुक्वाव, आप्राव, औरी वित्वार मेंद्वैंग, रिए प्राव, यदिय।, झाटबड़य।, कर दोड़िए हर तोड़िए हर दोने दो करना वार दो सिघह प्दिटं करो दो क्योग गार उडिए टेह रूम अडिक अडिखे दो ए रूम् किविन लेकिन नोट इंटरस्पेड फानिसिंग क्या आएगा फानिसिंग एक्टिविटीज में आएगा चेंज इंग एकुटी जो भी सोर्सेंग फानिसिंग होते हैं लॉंटर्म बोर्विंग्स एकुटी पर डिएट इंट युलॉल्टी ओडिएखव में कि बाइब को सियर वाइब रिडेंशन लोन पेइमेंट तो बेसिकली आप स्क्या समझेंगे इसके अंदर जो लाइवल्टी साइड और बैलेंशिट की चीजह आती है इसमें असेट वाले आती हैं मेगर मेगर उप्रेटि एक्टर्टी में प्रॉफट रंड लास वाले ग्लिकिन जो ऑपरेशन से रहाती हैं कि कि उसाथ में और बहुंद कुछ वी में प्रिफेंशिर संवर ल्हाव एंसे हम हैं यह हमारे सोडसर फारेश करते हैं Okay यह समझ में आपको operating activities investing activities and financing activities इस तीन पार्ट में हम cash flow निकालते हैं तीनों को अलग अलग निकालते हैं ओके तीनों का अलग अलग होने calculation करनी होती है अज्वान के अधोर्ण के आपके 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 कीए है केस्ट फिलो है एक्सक्रूट आ जो अपने कैस हैं है और कैस इक्विलेंट है क्लैसिंट से यहाँ पर कैसी कुलेंट से यहाँ पर जो पेहमेंट होता है या सीट होती है पेहमेंट एंड रिसीट और चेंज और कन्वर्जन यह सब कुछ कैस्ट फ्लो में नहीं आता not to include in cash flow केवल आपको क्या करना होता only reconciliation is true पर प्लो में आपको केवल reconciliation आपको केवल reconciliation पर प्लो में नहीं आता आपकेवल आपको reconciliation प्रिपेर करना होता है अब यह जो cash management होता है इसमें क्या क्या इंक्रूड होता है यह standard कहता है, जो cash management, includes, includes the, includes the investment of, investment of, excess cash, excess cash, or cash equivalent, एक्सेस केसर, cash equivalent का management भी cash में include होता है, तो जो हमको report करनी होती है, cash flow की, तीन पार्स में करनी होती है, cash, flow, यहनी, in flow, out flow, from operating activities, फिर हमें करना होता है, cash flow, out flow, from investing activities, फिर हमें करना होता है, cash flow, in flow, out flow from financing activities, यह सब की reporting कहता है, ओके और इन सब में हमको, देनी होती है, net increase, and net decrease, इसमें भी देनी होती है, net increase, net decrease, इसी तरह financing activities में हमें देनी होती है, net increase, and net decrease, and net decrease, okay, यह सारी चीज़ें अपनी को देनी होती है, उसके अलावा, कुछ कुछ चीज़ें हम आपको बताएंगे, जिसमें confusion हो सकता है, आजी, interest received, हाजी, अब हम समझते हैं, interest received, on investment, interest received on investment क्या है, हाजी, that is investment activities, हाजी, interest received on investment क्या होगी, investment, okay, on investment, हाई, सको हमें nt rest received, on investment, यह investment activity हाई, इंट्रेस्ट रशीब और केसी कुबेरेंट स्वार्ट तर्म हमने रखा हुए तो उस पर जो इंट्रेस्ट होगी तो यह घहां आएगी तो यह जो आएगी ऑपरेटिंग एक्टिविटीज के अंदर इसी तरे इंट्रेस्ट रशीब और रशीवेविल्स और अद्वांस यह भी कहा हैगा यह भी अपरेटिंग एक्टिविटीज में आएगा, अपरेटिंग एक्टिविटीज ओके अवादी इंट्रेस्ट रशीब हाने, जो इंट्रेस्ट रशीब एक्टिविटी ओन रोज किसमा अएगाई, यह अएगा फानेंसिंग एक्टिविटीज है आएगा तल्दों perdmin, इंट्रेस्ट रों से लुजिए मुजितीं आएगाई थीजिए एके इंट्रेस्ट आएगाई ग्थाएगा प्रेस्ट बशीजिए किसमा ब्रीटीजिएpadशन रोंस्ट रोजर से तक्व Video Limited बर्किंग अपिटल अपिटल कि अपिटल कि अपिटल कि अपिटल यह अधर ऑपरेट और ऑपरेटिंग ऑपरेशन्स के लिए मालोग केरिक्टर से माल अधाल लिया इंटर्स देना है तो यह सारी केसमें आएगा ऑपरेटिंग यह इंटर्स कहां पर आएगी ऑपरेटिंग एक्ट्विटीज में ठीक है क्ट्राम से तेक्टर्स केस्फर ऴीच भी फिलो ख लागं पिलोग् हम इंटर्स इन पेलोग इन प्क्राम इंटर्स इने रर्स ऑक्ट्विट घ हम इंहाँ पराउज के तेकेस्टाचच़ यह हम गोज सेपरेटली यह हम गोज सेपरेटली डिस्क्लोज करना है इस तुब डिस्क्लोज सेपरेटली ओके अब एक दो आटम और है ठीक है यह सब समय में आया है हाँ जी तो यहां से हम आगे बढ़ें यह सब कॉपी किया है अब हम थोड़ा और आगे बढ़ते हैं अब में आगे अब हम सबस्ते निवीदेंश डिन प्रपियर ने डिमीदन रैसी तो डिमीदन पिट और दिमीदन रैसीं अगर हम फानेंसिल कंपनी है, फानेंस कंपनी है, फानेंसिल और अगनाई जैसा है, या बैंकिंग और फानेंसिंग जैसे हमारे कान है, या हम, मैनुफेक्ट्री, या अदर कंपनी है, तो इस केस में जो रिसीव डेज, फानेंसिंग में तो होगा, रिसीव हमारा काम ही होगा है, और इसके लिए हमारी इंवेस्टिंग इंकम होगी, इंवस्य इंकम, या इंवस्य उिह इंसे जोगा है, यह चैसी इस कीस भी टो रहा हो, को और विज कि यह उन सेयर्स पर और प्रफेंश सेयर्स पर दिया जाएगा जो हमने ठीक है जो हमने सेयर्स इसू किया है जिन से हम फानेस करते हैं यह जो डिविडेंट है कि डिविडेंट्स को कि कैस फ्लो कैस फ्लो जहां भी मैं बाट बोलूंगा इन फ्लो और आउट फ्लो दोन सामें कैस फ्लो फ्लो फ्लों डिविडेंट्स और सुद्वी इसक्लोज्ट सेपरेटली जो भी कैस फ्लो है फ्लों डिविडेंट्स इसको आपको सेपरेटली डिसक्लोज करना है इसक्लोज करेंट्स यह समयना है यह सर्थ अब आवन चलते हैं तुब आवर आगी इसक्लोज करेंट्स इसक्लोज करेंट्स इसक्लोज करेंट्स इसक्लोज करेंट्स इसमें दो चीजा होंगी एक तो अफेक्ट अफ चेंज दू टू चेंज इन एक्चेंज रेट क्योंके क्योंके अफेक्ट प्चेंग यॉश क्येंग चेंगज आद एफेक्ट आवज़ झांग YOURूंक क्योंके, क्योंके, क्योंके इसक्येंग क्योंके, क्योंकेram, अपे औ Response झारिव प्युटण्स क्योंके आव Northwest तो यह जो एक्षेंट चैन्ज हो सकता है यह कैस में हो सकता है और कैस एक्वरेंट स्वा हो सकता है के समने फॉरं में रखा हुए कैसे को रेंट से लोके तो हमको क्या करना है एक पूर्ट सेपरेट लिए ओके अन्रेलाइज गेंस और लास है इनका हमें नॉट टू इंक्रूब इंक्यास फ्लूज जो अन्रेलाइज है तो ना इन फ्लू हुए ना आउट फ्लू हुए हमें इसका कुछ भी नहीं करना है ओके तो यह हमको समझना है कैस फ्लू की केस पर फॉरंग कैंसी ट्रांजेक्शन के अंदर ओके अब हम समझते हैं एक्स्टा ओर्डिनरी आइटम्स प्लू हुए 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 प्लू हुए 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 इसको भी हम तीन पार्स में डिवाइड परेंगे ओके एक्टार्डिनरी आइटेम्स को एक्टार्ड फ्रॉम ऑपरेंटिंग केस्ष्ड प्रॉम अस्फ्रॉम एक्टार्डिन इतम्स okay investing cash flow एक्स्टार्डिनरी इतम्स के एंध फिनसिंग कैस फ्लोज एक्स्टार्डिनरी इतम्स्टार्डिनरी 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 क्यास फिलू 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 एक्स्टारडिनरी आइटम्स ओक्य अब आजाएए यह हमने एक्स्टारडिनरी आइटम्स के वारे में समझेंगे टीटमेंट आज़ेंगे टीटमेंट टैक्सेस के बारे में कि अ बाहिए और खरेण है कि अथै कि यपिश एक कार लु Huge लुगमाप झाल आप्साज़ you कि यदो यदार क skipping कि युट सोkop त्रीड मेंटर टैक्से योदि हमने कोई टैक्स का पेमेंट किया यह पे रिफंड मिला जो की ऑपरेटिंग एक्टूटीज से रिलेटर है तो हम इसको ऑपरेटिंग एक्टूटीज में लेंगे ओके इदी कोई स्पेसिफाइड टैक्से इन्वेस्टिंग एक्टूटीज से तो हम इन्वेस्टिंग एक्टूटीज मेंगें टैक्स है लाइक डिविदेंट इस्टूटीज टैक्स यह फाइनसिंग एक्टूटीज से रिलेटर है तो हम इसको जो भी इसका पेइमेंट होगा या रिफंड होगा उसको हम फाइनसिंग एक्टूटीज में लेंगे ओके यह आपका है टाट्यमें ट्यूटीमेंट ट्क ciao फाइनसिंगी इंवेस्टमेट नि अव्由 researching नद्टार्टिंटे सुट इन्टेम्ट अवाजी इन्टेम्ट इन liśmyence सबसुदिरेंच when crystal 1967 सबसुदिंटैरीज जान्ट में एलस कर, जो भी इन्वेश्टमेंट है, सब्सुदिरेंच mantra, में नीया या एसोशेट में हैं तो केवल ओली ओली कैस्ट फ्लोग बिट्वीन आवर सेल्स वर सेल्फ एन इंवेस्टी तो वी कंसीडर हमें केवल तो केवल इवस्टिक हमने इन और सब्सक्रों का न हुए हैं केवल उस कैस्टव ररे वारि में हो लही हैं ओन सब्सक्राइब कोई निए के अंदर कैस्टवों में दैने की ज़गफ नहीं Bianेघ ओके यह नेक्स ग्यास फोलो इन एक्यीशन और डिस्पोम्ज करो के लुएन एक्यीशन एन्ड डिस्पोम्ज ये एक्यीशन ये डिस्पोम्ज सबसरी इस हो सकता है को मैं किसका हो सकता है और अदार इन इ機स ज़सकता है सब्सक्राइब कि यह हमको क्या दिखाना सेपरेटली दिखाना है अंदर इंवेस्टिंग अंदर इंवेस्टिंग अंदर इंवेस्टिंग अटिविटीज ओके और इसके अंदर भी क्या भूरना है पर्चेज की प्राइस अलग दिखानी पर्चेज यह मूट अलग डिस्पोजर वाली अमूट अलग यह सेपरेट परसे जाना हूँ ओके यह सेपरेट दिखानी है यह सेपरेट दिखानी है सेपरेट और केवल किस किस में दिखानी है कितना कैस में दिया गया है कितना कैसी कुविलेंट में यह हमको डिस्पोज करना है यह हमने किसी और मोट से किया अधर मोट सेपरेट अधर मोट सेपरेट अधर में दिखानी है हमारी पर दिखाना है कैस कितना दिया गया कैसी कुरेंट कितने दिया गया इसको हमें डिस्क्लोज करना है अलग अलग ओके तो यह सारी चीज़ें हमने कुछ डिस्क्लोज करानी है ओके तो जो तो जो चीज़ें अधर हैं से अधर हैं एक्षेंजेंजें अनि जो नॉन केस्ट रांजेक्शन्स हैं उनको हमें नॉन केस्ट रांजेक्शन्स को हम एक्सकुलूट करेंगे नॉन केस्ट रांजेक्शन्स हमको कोई नहीं दिखाने है ओके इसके लावा एज़ो हमें और क्या डिस्क्लोज करना है इसके अलावा हमको यह जो केस्ट रांजेक्शन्स हं इनका reconciliation इनका reconciliation मैंने पहले भी आपको बताया था यह reconciliation आपको disclose करना है ठीक है reconciliation कितना cash है और कितना cash equivalent है यह tally हो रहा है ठीक है और यही कोई cash not available for use है किसी के अंदर restriction है कि उस cash यह कैसे के लिए हम use नहीं कर सकते तो that is to be disclosed separately it is to be disclosed separately तो यह हमको disclose करना पड़ेगा separately ओके तो यह आपने समझा cash flow के case में ultimately हम cash flow in acquisition disposal करना है ठीक है subsidiaries में other units में under investing यह समने दिखाना है कि उस portion को दिखाना है जिसके लिए हमने या तो cash दिया या cash equivalent दिया non cash यह उधारी पर लिया है liability के लिए हुई है shares दिये है deventures दिये है exchange asset दिये है या कोई obligation लिया है उन सब चीजों को में नहीं दिखाना है हमको के बाद दिखाना है cash और cash equivalent और उसके बाद भी cash और cash इनकी separate purchase की amount यह दी हमने कुछ asset purchase की उसके बदले कुछ और खड़ी दी purchase amount separate दिखाना है और disposal amount अलग दिखाना है फिर हम लोग क्या करना है reconciliation करना है cash का और cash equivalent का और यह दी कोई cash और cash equivalent non available for user हम उसका use नहीं कर सकते तो that is to be disclosed separately तो thank you कोई point हो कोई question हो कोई query हो तो आप 98104 25103 पर पूछ सकते है या mail id drupkum at the rate yahoo.com thank you thank you very much